थर्ड यूनिट है हमारी ऑप्टिकल एवरेशंस एंड डिस्पर्जन। तो एवरेशंस हमने पहले भी थोड़ा सा पढ़ा था, तो वो क्या था कि जो आपकी इमेज बन रही है उसमें जो डिफेक्ट्स आ रहे हैं because of the optical system that you are using, either ये एक लेंस है या फिर लेंसेज के कोई कॉम्बिनेशन है, ठीक है। तो वो हम इस यूनिट में पढ़ेंगे। तो ये जो डिफेक्ट्स होते हैं आपके या फिर जो एवरेशंस हैं आपके जो इमेजेस में है, वो उनको ब्रॉडली दो ग्रुप में बांटा गया है। पहला है Chromatic Aberration और सेकंड है आपका मोनोक्रोमेटिक एवरेशंस। तो एक्चुअली जो क्रोमा है, ठीक है, क्रोमा मीनिंग जो होता है वो एक ग्रीक में इसका मीनिंग क्या होता है, कलर, ठीक है। तो इसके नाम से ही पता चल रहा है कि एक्चुअली ये वाला जो डिफेक्ट है वो किससे रिलेटेड है, वो कलर से रिलेटेड है, ठीक है। तो इस एवरेशन में एक्चुअली क्या होता है कि जो आपका अगर कोई वाइट ऑब्जेक्ट है, ठीक है, तो उसकी जो इमेज बनेगी वो एक्चुअली कलर्ड बनती है, ठीक है। तो इसीलिए तो अभी क्या हो रहा है, आपका जो इमेज है वो ऑब्जेक्ट के सिमिलर नहीं बनी, तो इसका मतलब क्या है, आपका जो इमेज है वो डिफेक्टिव है, ठीक है। तो और ये डिफेक्ट किस वजह से आता है, तो ये डिफेक्ट आता है लेंस की वजह से, ठीक है। लेंस की वजह से कैसे आता है कि आप किसी भी लेंस को मान सकते हैं कि वो कई सारे पार्ट से मिलके बना हुआ है, ठीक है, और हर एक पार्ट क्या है, एक प्रिज्म की तरह बिहेव कर रहा है, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, अभी आपको प्रिज्म के लिए पता है कि प्रिज्म में क्या होता है, प्रिज्म में डिस्पर्जन होता है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि आपका कोई भी जब वाइट कलर उस पर डलता है तो क्या होता है, वो उसके सेवन कलर्स में क्या होता है, डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो अभी इस इमेज में आप देखेंगे तो क्या हो रहा है कि आपकी ये वाइट लाइट पी क्यू गई आपके प्रिज्म के ऊपर, और फाइनली आपको क्या है, हर एक कलर का सिग्नल मिला। फाइनली जब ये इससे डिस्पर्जन हो गई है रे, तो आपको सेवन कलर्स जो है वो डिफरेंट जगह पर उनकी पोजीशन मिली आपको, ठीक है। तो एक्चुअली इसमें होता क्या है कि ये आपको पता ही है कि जो वाइट लाइट है आपकी वो एक्चुअली मिलकर बनी होती है सेवन कलर्स से, ठीक है। और फिर प्रिज्म की क्या प्रॉपर्टी है कि प्रिज्म में हर एक कलर की जो वेलोसिटी है वो डिफरेंट होती है, ठीक है। हर एक कलर जो है डिफरेंट स्पीड से जा रहा है प्रिज्म के अंदर। और वह ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि प्रिज्म का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो हर एक कलर के लिए डिफरेंट होता है, इस वजह से हर एक कलर की स्पीड अलग होगी। और जो फिर उसका डेविएशन हो रहा है, ठीक है, प्रिज्म की वजह से जो ये डेविएशन हो रहा है, जितना वो अपनी एक्सेस से झुक जा रही है वो भी क्या होगा, डिफरेंट होगा हर एक कलर के लिए। इसीलिए क्या है कि हमें हर एक कलर का अलग सिग्नल मिलता है स्क्रीन पर, ठीक है। तो ये इसी प्रॉपर्टी की वजह से क्या हो रहा है आपका, जो आपके ये कलर डिफेक्ट्स मिल रहे हैं या फिर जो आपके Chromatic Aberration मिल रहे हैं वो लेंस की इसी प्रॉपर्टी की वजह से मिल रहे हैं, जिसे प्रिज्मेटिक एक्शन बोल रहे हैं हम, ठीक है। तो Chromatic Aberration तो इस वजह से आया। सेकंड है आपका मोनोक्रोमेटिक एवरेशन। तो यहाँ पर मोनो का से मतलब क्या है? मोनो से मतलब है सिंगल, ठीक है। तो ये एवरेशन वो है कि अगर इवन अगर आप एक सिंगल कलर की लाइट डालें, ठीक है, सिंगल कलर मतलब चाहे वो येलो है तो वो येलो ही है, ग्रीन है तो ग्रीन ही है, ठीक है। जैसे वाइट थी वो सबसे मिलकर बनी हुई थी, पर अभी हम क्या है एक सिंगल कलर की जो लाइट है वो डाल रहे हैं अपने लेंस के सिस्टम पे, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, आपका जो ये पहले वाला डिफेक्ट था Chromatic Aberration वो तो यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि ये कलर की वजह से हो रहा था। तो इस केस में जब आप सिंगल कलर की लाइट यूज़ कर रहे हैं उस केस में भी कुछ डिफेक्ट्स होते हैं, ठीक है। तो उन डिफेक्ट्स को हम क्या बोल रहे हैं, उन्हें हम बोल रहे हैं मोनोक्रोमेटिक एवरेशन, ठीक है। अब ये जो मोनोक्रोमेटिक एवरेशन है ये भी पाँच टाइप के होते हैं, ठीक है। इन्हें हम एक एक करके पढ़ेंगे। तो पहले हम पढ़ते हैं Chromatic Aberrations का, ठीक है। तो Chromatic Aberration, तो इसमें सबसे पहले हम लेकर चलते हैं कि जो हमारा लेंस है उसकी फोकल लेंथ का फॉर्मूला। तो किसी थिन लेंस की फॉर्मूला ये हो गया, आर वन और are to क्या है आपको पता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर है इसके दोनों सरफेसेस का। तो उसके बाद आप देखिए कि ये आपकी वाइट लाइट गई, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, जो आपकी वाइट लाइट थी उसमें सेवन कलर्स हैं, तो क्या होगा आपको डेविएशन के बाद क्या है आपको सेवन कलर्स के यहाँ पर क्या है पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये फर्स्ट जो पॉइंट है ये आपका है वायलेट कलर के लिए और ये है रेड कलर के लिए। बाकी जो सारे कलर्स है वो इसके बीच में उनके पॉइंट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। तो इस केस में अभी हमें क्या निकालना है, हम जो ये Chromatic Aberration है इनकी वैल्यू निकालेंगे। तो हम दो टाइप के एवरेशंस की वैल्यू निकालेंगे इस केस में। एक है आपका लॉन्गिट्यूडनल एवरेशन और सेकंड है आपका लेटरल, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल आपको पता है कि लॉन्गिट्यूडनल में हम क्या करते हैं, एक्सिस पे देखते हैं, ठीक है। ये एक्सियल वाला जो होगा हमारा वो एवरेशन आएगा और लेटरल के केस में आपका ट्रांसवर्स वाला एवरेशन आएगा। तो इसका मतलब क्या है, तो देखिए अभी आपकी ये वाइट लाइट आई थी तो वायलेट के लिए यहाँ पर था आपका, रेड के लिए यहाँ पर था, एक्सिस पे जो इनका पॉइंट्स था, बाकी इसके बीच में थे। तो ये जो आपका वायलेट वाली जो पोजीशन है और जो रेड वाली पोजीशन है, इन दोनों पोजीशंस का जो डिफरेंस होगा, ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे, वो हमारा एक्सियल एवरेशन की वैल्यू देगा, ठीक है। इसके अलावा फिर आपका है लेटरल, तो उस केस में क्या है आपका ट्रांसवर्स मतलब। तो उस केस में अभी ये वाला केस है आपका क्या कि यहाँ पर हम मान रहे हैं कि इन्फिनिटी से आपकी वाइट लाइट आ रही है, ठीक है। पर ट्रांसवर्स के लिए हम क्या बोल रहे हैं कि अगर आपका कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है, और फिर फाइनली जो उसकी इमेज बन रही है, ठीक है, तो वायलेट के लिए और जो आपका रेड है उनके लिए अलग-अलग इमेज बनेगी, अलग-अलग साइज की इमेज बनती है। ये अभी आप आगे समझेंगे कि कैसे हो रहा है।
तो ये जो आपकी इमेजेस बन रही हैं, इन इमेजेस के साइज़ का जो डिफरेंस होगा वो आपका ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन देगा, सॉरी ट्रांसवर्स एवरेशन देगा आपका। वो हम आगे पढ़ेंगे अभी। पहले हम जो ये हमारा लॉन्गिट्यूडनल या जो एक्सियल आपका एवरेशन है उसकी वैल्यू देखते हैं कि इन दोनों का डिफरेंस क्या आता है। तो इसमें क्या है आपका, सबसे पहले हमने जो फोकल लेंथ है वो उसका फॉर्मूला लिखा है, ठीक है। और यहाँ पर हम कौन सा केस ले रहे हैं कि आपका ऑब्जेक्ट क्या है, इन्फिनिटी पे है। तो इस केस में क्या है, आपकी जो रेज आ रही हैं वो क्या है, एक्सिस के पैरेलल आ रही होंगी, मतलब जो पीछे इमेज आपको दिखाई थी वो वही आप केस मान सकते हैं ये वाला, ठीक है। तो अभी क्या होगा, ये हमने इसकी फोकल लेंथ लिख दी, उसके बाद हम इसे डिफ्रेंशिएट कर देते हैं इस फॉर्मूला को। तो आर वन और are to तो आपके फिक्स्ड हैं, तो डिफ्रेंशिएट क्या होंगी, आपकी जो एफ है वो डिफ्रेंशिएट होगा और जो म्यू है क्योंकि आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, ठीक है, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पर डिफरेंट कलर के लिए डिफरेंट एफ हो रहा है और डिफरेंट म्यू हो रहा है। तो अभी हमने इसे डिफ्रेंशिएट कर दिया है। अब डेल्टा एफ आ गया है आपका और डेल्टा म्यू आ गया है। तो डेल्टा एफ की जगह आप क्या रख देंगे, एफ आर और एफ बी का जो आपका सब्सट्रैक्शन होगा वो आपके यहाँ पर रख देंगे, क्योंकि ये डेल्टा है मतलब डिफरेंस इन एफ। तो जो मैक्सिमम डिफरेंस है, क्योंकि हमें पता है बाकी सारे कलर आपके रेड और वायलेट के बीच में एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो हम आर और वी का यहाँ पे सब्सट्रैक्शन ले रहे हैं। तो F R minus F V mu, ऐसे ही डेल्टा म्यू की जगह आपने क्या रख दिया है, mu V minus mu R, ठीक है। तो उसके बाद क्या है कि अब हम इसे आगे सोल्व करते हैं। उसके बाद ये वाला जो आपका फैक्टर है, ठीक है, mu V minus mu R upon mu minus one, ये एक्चुअली किसकी वैल्यू है, ये जो आपका लेंस है उसकी डिस्पर्सिव पावर का फॉर्मूला है, उसे हमने ओमेगा से रिप्रेजेंट कर दिया है। अब इसकी जगह पर ओमा रख, ओमेगा रख देंगे तो आपका जो F R minus F V या फिर जो आपका लॉन्गिट्यूडनल एवरेशन आया उसकी वैल्यू क्यों आ, क्या आई है आपकी, ओमेगा इंटू एफ। एफ यहाँ पर क्या होगी, फिर आपकी जो मीन या फिर जो एवरेज फोकल लेंथ है आपके लेंस के लिए वो ये इसकी वैल्यू दे रहा है। ये एक सिंगल कलर के लिए नहीं है, ये इसकी टोटल जो एवरेज होके आएगी वो इसकी फोकल लेंथ है, ठीक है। तो इस तरह से हमने लॉन्गिट्यूडनल Chromatic Aberration निकाल दिया है, और कब, जबकि आपकी, आपका जो ऑब्जेक्ट है वो इन्फिनिटी पे था। सेकंड केस लेते हैं कि जो आपका ऑब्जेक्ट है वो एक फाइनाइट डिस्टेंस पे रखा है, तो उसमें देखते हैं कि क्या आता है एवरेशन। तो इसके लिए हमने फोकल लेंथ ली है one by V minus one by U is equals to one by F, ये फॉर्मूला हमने यहाँ पर यूज़ किया। तो यहाँ पर भी फिर से जैसे पीछे किया था इसे डिफ्रेंशिएट कर देंगे। तो अब यहाँ पर आपका आया डेल्टा वी डेल्टा एफ, तो डेल्टा एफ की जगह आपको पता है जैसे पीछे रखा था आपने F R minus F V वैसे ही रख देंगे, और डेल्टा we की जगह भी जो आपका रेड, जो रेड के लिए जो इमेज बन रही है उसकी position V R minus V B.
उसके बाद हमने यहाँ पर वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी हैं ऊपर। उसके बाद हमें फाइनली क्या मिला कि जो आपका V R minus V B है, ठीक है, इसका डिफरेंस क्या आया आपका V square into omega upon F. ये आपका क्या आया है, जब आपकी इमेज क्या है फाइनाइट डिस्टेंस पे रखी हुई है तब आपका एवरेशन ये आया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए कि पीछे क्या हो रहा था, पीछे हमने निकाला था F R minus F B, क्योंकि उस केस में आपका वही जो है आपका एक्शियल जो डिफरेंस आ रहा था रेड और वायलेट के लिए वो F R minus F B दे रहा था। तो यहाँ पर आप देख रहे थे कि डिपेंडेंसी थी ओमेगा पर और एफ पर, ठीक है, फोकल लेंथ पर और जो डिस्पर्सिव पावर है आपकी लेंस की उस पर। पर यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर सिंस आपका ऑब्जेक्ट की जो इमेज बन रही है वो आर वी आर और वी वी जो है वो उसकी डिस्टेंस बता रहा है, इसलिए हमने V R minus V V निकाला है। तो यहाँ पर क्या है, ओमेगा और एफ के अलावा ये डिपेंड कर रहा है किस पर, वी पर। वी क्या है आपकी इमेज की डिस्टेंस, और इनडायरेक्ट वे में ये किस पे डिपेंड कर रहा है, यू पर, मतलब आपके ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस पर। तो इस केस में जो एवरेशन हो रहा है वो आपका ऑब्जेक्ट आपका कहाँ पर रखा है, उसकी पोजीशन क्या है, उस पर भी डिपेंड करेगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने लॉन्गिट्यूडनल Chromatic Aberration देखा, किस केस में, जब आपका ऑब्जेक्ट फाइनाइट डिस्टेंस पे है, और एक केस में जब आपका इनफाइनाइट डिस्टेंस पे। अब आता है आपका लेटरल Chromatic Aberration. तो लेटरल जैसे पहले बताया था, तो आप देखिए ये एक इस डायग्राम में, तो ए बी क्या है, ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है, इससे आपकी रेज जा रही है, ठीक है, ये आपकी रेज गई। उसके बाद लेंस से डिफ्रैक्शन के बाद, रिफ्रैक्शन के बाद क्या हो रहा है, ये आपकी डिफरेंट कलर्स में क्या हो गई, डिवाइड हो गई, ठीक है। यहाँ आपकी, यहाँ पे सिर्फ वी और आर दिखाया है, वायलेट और रेड का, बाकी इनके बीच में होंगे। तो आप देखिए कि ये दोनों अलग-अलग डिवाइड हो गए हैं। उसके बाद इनकी जो इमेज बन रही है, ठीक है, वो आपकी क्या है, डिफरेंट जगह पर बन रही है। तो अभी अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो आपके जो ऑब्जेक्ट की जो साइज़ था वो ए बी था। अभी यहाँ पर आप देखेंगे तो वायलेट के लिए साइज़ है आपका ए वी, वी वी और रेड के लिए आपका बी आर ए आर। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर दोनों कलर के लिए जो इमेजेस हैं उनका साइज़ क्या है आपका, डिफरेंट है। तो इन दोनों के साइज़ में जो डिफरेंस होगा उसे ही क्या बोलते हैं हम, उसे बोलते हैं आप लेटरल Chromatic Aberration, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आप देखिए कि इसे ऐसे समझाया कि जैसे मैग्निफिकेशन है उसका आपका ये फॉर्मूला है, और सिंस जो एफ है वो आपको पता है कि रेड और वायलेट के लिए डिफरेंट है, इसीलिए क्या है दोनों केस में मैग्निफिकेशन क्या है आपका डिफरेंट होगा, मतलब मैग्निफिकेशन आपका कलर पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने आज Chromatic Aberration देखा और उसके एक्सप्रेशन देखे। अभी बात कल हम देखेंगे कि एक्रोमेटिज्म क्या होता है, मतलब जो क्रोमेटिक आपका एवरेशन है उसको रिमूव करने के लिए क्या किया जाता है।